हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मेरा नाम है प्रिया एंड आज हम बात करेंगे कि बीइंग अ mehendi artist आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होगा जब भी आप कस्टमर से बुकिंग लेते हैं या आपके पास कस्टमर की कॉल आती है। आपको बुकिंग कंफर्मेशन के लिए क्या पॉइंट्स आपको हमेशा उनके सामने रखने होंगे और ऐसी क्या चीज़ें करनी होंगी जिनसे आपकी बुकिंग कैंसिल होने के चांसेस बहुत कम हो। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, जब आपकी बुकिंग होती है उस टाइम पे आपको किन किन चीज़ों को अपने साथ कैरी करना होगा ताकि आपको उस टाइम बुकिंग के टाइम पे कोई भी प्रॉब्लम फेस ना होनी पड़े। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है बुकिंग अमाउंट। जब भी आपकी कस्टमर से बात हो जाती है, आप उनको डिज़ाइन भेज देते हैं, आपकी सारी बातें कंफर्म हो गई है, कस्टमर कहता है ठीक है आपको इस डेट पे विजिट करना है, तो उस टाइम पे आप कस्टमर से एडवांस लेना कभी ना भूलें। ये आपका राइट है, आपको एडवांस लेना पड़ेगा। एडवांस लेने का सबसे आपका प्रॉफिट ये, बेनिफिट ऑफ पॉइंट ये है कि आपकी बुकिंग कैंसिल होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। अगर कोई जेन्युइन रीज़न से एक बुकिंग सामने वाला पर्सन कैंसिल करता है तब तो हम कुछ समझ रहे हैं कि चलो ठीक है जेन्युइन रीज़न है, बट अगर कोई ऐसे ही आपकी बुकिंग कैंसिल करता है तो उसमें आपको क्या है ना, एक लॉस नहीं होगा क्योंकि आपके पास वो अमाउंट है ताकि आपको उस टाइम पे उस चीज़ का सामना, कैंसिलेशन का सामना हो भी तो आपको लॉस ना हो। क्योंकि हम लोग का क्या होता है, हम उस डेट की अगर हमने कोई बुकिंग ले ली है तो हम सामने से फिर उस डेट की कोई और बुकिंग नहीं लेते, या अगर हम ले भी रहे हैं तो टाइम को मैनेज करके चलते हैं कि अगर हमारी फर्स्ट बुकिंग जिनसे हमारी पहले बात हुई है उनका टाइमिंग दोपहर की है तो सेकेंड बुकिंग या तो हम शाम की रखेंगे या फिर अर्ली मॉर्निंग की रखेंगे। वन मोर थिंग, आप कभी भी अगर एक दिन में दो या दो से तीन बुकिंग ले रहे हैं तो उस टाइम पे आप हमेशा एक से दो घंटे का गैप ज़रूर रखें। इस केस में क्या होगा, अगर आप एक से दो घंटे का गैप रखेंगे तो मे बी हो सकता है आप जिस जगह या जिस प्लेस पे आप अपने फंक्शन पे गए हो, बुकिंग पे गए हो, मे बी ज़रूरी नहीं है ऑन टाइम आपका वो फंक्शन स्टार्ट हो, क्योंकि शादियों में ऐसा होता है कि फंक्शन जल्दी भी स्टार्ट हो जाता है या लेट भी होता है, मोस्ट प्रॉब्ली तो लेट ही होता है, आपको भी पता होगा, आप mehendi artist हैं। तो उस कंडीशन में अगर आप एक से दो घंटे का गैप लेके चलेंगे तो नेक्स्ट बुकिंग में पहुँचने के लिए आपका जो माइंड है वो एक सेटिस्फाइड रहेगा कि चलो ठीक है अभी मेरे पास टाइम है तो मैं आराम से यहाँ पर काम कर सकती हूँ या कर सकता हूँ। तो हमेशा आपको बुकिंग अमाउंट लेकर चलना है, फर्स्ट पॉइंट। और सेकंड पॉइंट इज़, अगर आपको एक दिन में दो या दो से ज़्यादा बुकिंग लेनी है तो उस टाइम पे आप दो से तीन या एक से दो घंटे का तो गैप मिनिमम लेकर ही चले, उससे बीच का आप मतलब पहले का टाइम उसमें टाइम पे आप नहीं लेके चले। पॉइंट पे बात करते हैं, आपकी अगर नेक्स्ट डे की बुकिंग है, जैसे आपके पास बुकिंग आज आई है और आपको कल जाना है तो आज आप सारी चीज़ें कंफर्म कर लें, एड्रेस एंड ऑल, उनसे कंफर्मेशन ले लें कि ठीक है मुझे कल इस टाइम पे पहुंचना है। या अगर आपको एक महीने बाद की बुकिंग मिली है तो उस टाइम पे भी एक दिन पहले आप अपने कस्टमर को सामने से मैसेज या कॉल करके कंफर्मेशन ज़रूर ले लें एड्रेस की। उससे क्या होगा, आपको जब बुकिंग पे जाओगे तो उस टाइम पे प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी, एड्रेस आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा और कस्टमर आपको डायरेक्ट बता भी रहा है कि आपको इस टाइम पे पहुंचना है तो आप इसी तरीके से वहाँ पे पहुँच पाओगे। तो इसीलिए एड्रेस कंफर्मेशन और मैसेज कंफर्मेशन एक दिन पहले या सेम डे अगर आपकी शाम की बुकिंग है तो सुबह में आप उनको ज़रूर एक मैसेज डाल दें, तो आपको वो एक प्रोफेशनली तरीका भी मतलब जाएगा कस्टमर के पास कि हाँ भाई पर्सन सामने वाला प्रोफेशनल है, इसी वजह से वो खुद से आपको पूछ रहा है कि मैं इस वजह तक विजिट कर रहा हूँ, तो आप एक बार कंफर्मेशन दे दें। ठीक है, की ओर बढ़ते हैं कि जब भी आप बुकिंग पे जा रहे हैं आपको किन किन चीज़ों को अपने साथ कैरी करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको जो कैरी करना है अपने साथ वो करनी है आपको आपकी खुद की बनाई हुई cone. Being a professional artist, आप प्रोफेशनल आर्टिस्ट तभी कहलाए जाएंगे जब आप अपनी खुद की कोन से काम करेंगे, क्योंकि कोई भी प्रोफेशनल आर्टिस्ट अगर पर्सन है वो आपका मार्केट कोन से काम नहीं करता है। जो लोग मार्केट कोन से काम कर रहे हैं वो या तो पार्ट टाइम काम कर रहे हैं या फ्रीलांसिंग काम कर रहे हैं। जो फुल टाइम आपका प्रोफेशनल आर्टिस्ट पर्सन है वो हमेशा अपनी खुद की कोन से ही काम करेंगे। तो इसीलिए आप हमेशा अपनी खुद की कोन से ही काम करो और हमेशा आप अपनी कोन कैरी कर कर चलें, ठीक है। एंड फॉर एन एग्जांपल आपके पास जैसे एक पर्सन की बुकिंग है और आपको नॉर्मली चार से पाँच कोन की ज़रूरत पड़ रही है, तो उस टाइम पे आप लिमिटेड कोन लेकर ना चलें, हमेशा दो या तीन एक्स्ट्रा कोन हमेशा लेकर चलें, क्योंकि हो सकता है कि सामने वाला पर्सन आपका जो लेंथ बताया है मे बी उसको कोई और डिज़ाइन उस टाइम पे पसंद आ जाए या एक्स्ट्रा एक आध पर्सन हो जाए, तो उस टाइम पे आपके पास मेहंदी होनी चाहिए खुद की, तो आप उस टाइम पे ब्लैंक नहीं होंगे और ईजी तरीके से आप वहाँ पे काम कर सकते हैं, ठीक है। आप अपने साथ कोन के साथ साथ ब्लैंक कोन भी कैरी हमेशा करें। उससे क्या होगा कि इनकेस अगर आपके पास कोन ख़त्म हो जाती हैं तो ये ब्लैंक कोन में आप अपना पेस्ट एक्स्ट्रा थोड़ा सा लेकर चलें, तो उस टाइम पे आप उस पेस्ट को इन कोन में फिल कर कर आप उस टाइम पे यहाँ पे ये कोन यूज़ कर सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपको हमेशा ध्यान रखना होगा कि पहले तो आपको आपकी फिल की हुई कोन रखनी है, साथ में मेहंदी पेस्ट साथ में रखना है और आपको साथ में ब्लैंक कॉन भी रखनी होंगी। उससे क्या होगा कि अगर कोई कस्टमर एक्स्ट्रा होता है या मे बी आपने जो कोन बनाई है एक दो कोन आपकी लाइक मतलब फिनिशिंग नहीं दे रही है या फिर आपका टिप्स वगैरह ज़्यादा एक्स्ट्रा कट गई हो, तो उस टाइम पे आपके पास ब्लैंक कोन है तो आप उसको फिल कर कर भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ आप अपने साथ हमेशा रबड़ बैंड कैरी करें। अगर आप अपनी कोन को पैक कर रहे हैं टेप के साथ तो टेप कैरी करें। अगर आप अपना कोन को पैक कर रहे हैं रबड़ बैंड के साथ तो रबड़ बैंड आप कैरी ज़रूर करें। जैसे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग हमेशा रबड़ बैंड यूज़ करते हैं, तो हम हमेशा अपनी ब्लैंक कोन के साथ रबड़ बैंड ज़रूर रखेंगे, उससे हम लोग को आने वाले टाइम पे परेशानी नहीं होती है। तो आप एक बॉक्स बना लें, जिस बॉक्स के अंदर आप अपना एक दो बॉक्स बना लें। एक बॉक्स में तो आप अपना मेहंदी पेस्ट और भरी हुई कोन रखें, सेकंड बॉक्स में आप अपना रबड़ बैंड और ब्लैक कोन हमेशा रखें। उसके साथ साथ आप अपने पास मेहंदी ऑयल ज़रूर रखें।
ये दो तरीके के मेहंदी ऑयल है। ये आपका फॉर डार्क, मतलब दोनों ही डार्क के लिए है, बट इसमें क्या होता है ना, ये वाला आपका ब्राइडल स्पेशलिस्ट आपका ऑयल है। जब भी हम ब्राइडल को लगाते हैं इसके साथ साथ हम ये वाला ऑयल मिक्स कर देते हैं। ये दोनों ही आपके कोन में आपको लिंक दे दूंगी, अगर आपको चाहिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ऑयल की डिस्क्रिप्शन वगैरह मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। वैसे ये आप अगर आपके आसपास कोई भी मेहंदी आर्टिस्ट है तो उनके पास आपको मिल जाएगा, या कोई भी मैन्युफैक्चर शॉप है तो आपको वहाँ पे भी मिल जाएंगे, या ऑनलाइन भी आप किसी भी अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे भी सर्च कर सकते हैं। मेहंदी ऑयल बहुत अलग अलग ऑप्शंस आते हैं, लाइक नीलगिरी का ऑयल या आपका लौंग का ऑयल या आपका मेहंदी ऑयल, तो वो तरह तरीके के ऑयल के आपके पास ऑप्शंस हैं, तो वहाँ से भी आप इसे ऐड टू कार्ट कर कर बुक कर सकते हैं। तो आप अपने साथ ये ऑयल भी हमेशा ज़रूर रखें। उसके साथ साथ जो आपको कैरी करना है वो करना है सीज़र। सीज़र इसलिए ताकि आप अपनी कोन को अपने अकॉर्डिंग कट कर सके। कि कभी कभी क्या होता है ना कि हम लोग काम कर रहे हैं, जो बेसिकली हम लोग फिगर्स वगैरह बना रहे हैं, जो भी हम अपने डिज़ाइन बना रहे हैं, वो हम बहुत पतली कोन से यूज़ करते हैं। बट टिप्स भरते टाइम या कोई मधुबनी पैटर्न में हम जब फिलिंग करते हैं ना, तो उस टाइम पे हम वो पतली कोन से हमें फिल करने में काफ़ी टाइम लगता है। तो उस टाइम पे आप एक दो कोन अपना कट कर ले ताकि आपकी जो फिलिंग वाला प्रोसेस है उस टाइम पे आपको ज़्यादा टाइम ना लगे और ज़्यादा प्रेस करने की भी ज़रूरत ना पड़े, ताकि आपका कोन वो इजी तरीके से निकल जाए और आप अपना मेहंदी को और जल्दी लगा पाएँ। क्योंकि अगर आप वही काम फिलिंग वाला लेट करेंगे, बहुत ज़्यादा प्रेस कर करके करेंगे, तो एक तो आपका हाथ दुखेगा, सेकेंड चीज़ टाइम बहुत ज़्यादा लेगा। तो आप कट करके करेंगे तो आपका हाथ भी कम दुखेगा और टाइम टेकिंग भी उसका प्रोसेस भी कम हो जाएगा। ठीक है <coughs> ठीक है। एंड इन सब के साथ साथ आपको एक टावल भी कैरी करना है। टावल कैरी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे क्या होगा, जब भी आप कस्टमर को मेहंदी लगाएंगे उनके पिलो पे या जिस भी चीज़ पे आप कंफर्टेबल हो, डायरेक्टली आप अपने हैंड के थ्रू भी आप लगा सकते हैं। जैसे मैं पिलो पे ज़्यादा कंफर्टेबल होती हूँ मेहंदी लगाना, तो मैं कस्टमर के घर जा रही हूँ या किसी भी फंक्शन में जा रही हूँ, मैं उनसे बोल देती हूँ कि आप पिलो एक आ, मतलब मैनेज करवा दीजिए ताकि हम लोग इसी तरीके से काम कर सकते। तो उनका पिलो गंदा ना हो, इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो उस टाइम पे आप एक कपड़ा या आप नॉर्मल ये टावल वगैरह आपको कहीं भी ईजिली मार्केट में भी अवेलेबल हो जाते हैं, तो ये टावल वगैरह माइक्रोफाइबर के होते हैं, इनको यूज़ कर लें और उस टाइम पे आप उनके पिलो पे या कुशन्स वगैरह पे ये कवर कर लेंगे तो आपको क्या होगा कि आपका ही कपड़ा गंदा होगा, उनका नहीं होगा। तो उस चीज़ से क्या है ना, कहते हैं ना first impression is the last impression. तो अगर आप ये चीज़ें सारी चीज़ें ना कस्टमर अब्जॉर्ब करता है कि हाँ भाई ये लोग मेरी चीज़ का ध्यान रख रहे हैं तो मेरे को भी इनका ध्यान रखना होगा। तो इस चीज़ का अगर आप ध्यान रखोगे तो प्रोफेशनली तरीका खिलाया जाएगा। ऊपर से आपको ही फ़ायदा है कि आपको अगर वो गंदा हो रहा है तो फिर वही ऑब्वियसली बात है कस्टमर बोलेगा कि भाई आपने ये सारी चीज़ गंदी हो गई, क्योंकि बहुत कस्टमर करते भी हैं इस चीज़ को। मैंने उस चीज़ को फेस भी किया है कि अगर मैंने देखा है स्टार्टिंग में मेरे को नहीं पता था, तो इसीलिए मैं हमेशा अपने साथ टावल ज़रूर कैरी करती हूँ। आप लेके आओ, उसको वॉश कर लो, इसी तरीके से आप यूज़ करो, क्योंकि अगर आप काम कर रहे हो तो ये सारी चीज़ें तो आपको अपने साथ कैरी करनी पड़ेगी।
उसके साथ साथ आप अपने साथ हमेशा कावेरी कोन, एक दो कोन हमेशा कैरी कर लें। ये कैरी करने का क्या रीज़न है, इन केस मान लो आपके पास दस पर्सन्स की बुकिंग है, आपने दस पर्सन्स को मेहंदी लगाई, ठीक है, आपने कोन बनाई, एक्स्ट्रा भी यूज़ हो गई, जो आपने एक्स्ट्रा ली थी वो भी ख़त्म हो गई। अब हो सकता है आप उनके क्लाइंट्स दस की जगह बीस हो जाएं, क्योंकि एकदम से नहीं पता चलता फंक्शंस में, उन्होंने बोले कि नहीं हमारे दस आएंगे, बट मे बी एकदम इमीडिएटली उनके क्लाइंट या गेस्ट ज़्यादा हो गए हैं, तो उस कंडीशन में आप चार से पाँच कोन ये या एक डब्बा प्रॉपर अपने पास मंगा कर रख ले, ये हमेशा कैरी करें। उस कंडीशन में क्या होगा, आप इस कोन को या तो डायरेक्टली फिल कर सकते हो उस टाइम पे, या एक पॉली बैग आता है इस तरीके के, मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरीके के बैग्स आते हैं, उसमें ये फिल करके और अपना ऑयल वगैरह मिक्स करके आप अपनी कंसिस्टेंसी जो भी अपनी मेहंदी की है, जितना भी पतला आप यूज़ करते हो या जितनी भी हैवी मेहंदी या जितनी भी आप थोड़ी थिन मेहंदी या थिक मेहंदी यूज़ करते हो, उस हिसाब से आप उस मेहंदी को प्रिपेयर कर पाओगे और आप उसको फिर यूज़ कर पाओगे। एंड उसके साथ साथ आप टिश्यू पेपर्स भी हमेशा कैरी करें ताकि आपका वो हाथ वगैरह का जो भी गंदे वाला सीन है वो पोंछ लो आप बार बार, कहीं आप इधर उधर कपड़े पे, अपने ही कपड़े पे ना लगा लो, क्योंकि हमेशा होता है कि जब भी हम मेहंदी यूज़ करते हैं तो उस टाइम पे हम ये जो टिप्स है ये क्लियर करते रहते हैं, तो जैसे ये गंदी हो जाती है तो ये क्या होता है ना, अपने ही कपड़ों पे हो गई या मे बी आपका कोई सामान सामने है या बैग वगैरह उस पर लग गई, तो उस टाइम पे आपके पास टिश्यू पेपर रहेंगे तो आप उसको भी ईजी तरीके से क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। सो ये तो थी आज की वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, कमेंट करना है और मुझे बताना है कि आपको आगे वाली आने वाली वीडियो में किन किन चीज़ों को और मैं बताऊं, या आपको आने वाली वीडियो किस बेसिस पे चाहिए या किस टॉपिक पे चाहिए, वो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। एंड अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, या मैं आपको अपनी डिस्क्रिप्शन में अपनी इंस्टाग्राम आईडी भी शेयर कर दूंगी, आप वहाँ पे भी मुझे डायरेक्टली डीएम कर सकते हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।